हेलो फ्रेंड्स, idiom और फ्रेज का सीरीज चल रहा है, तो आइए सीखते हैं। Straw in the wind. Straw in the wind का मतलब होता है संभावनाओं का संकेत, मतलब a small sign what might happen in future, मतलब ऐसा कोई संकेत जो कि फ्यूचर में होने वाला है। ठीक है, तो ऐसा कुछ होता है ना, जैसे कि, हम्म, कोई सीज़न आता है तो उससे पहले से कुछ होने लगता है, तो पता चल जाता है कि कोई सीज़न आ रहा है। जैसे ठंड आती है तो ठंड आने से पहले थोड़ा <clears throat> बारिश वारिश होती है शायद, तो पता चलता है इससे कि ठंड आने वाली है। तो उसी तरह कुछ ऐसा चीज़ जो संकेत देता है कि नियर फ्यूचर में होने वाला है। तो देखिए example, his negative remark about marriage was a straw in the wind that suggested he was headed for a divorce. मतलब उसका नकारात्मक टिप्पणी शादी के बारे में एक straw in the wind है, मतलब ऐसा संकेत है जो कि संकेत दे रहा है डाइवोर्स होने के लिए। मतलब वो ऐसा कुछ बोल रहा है जिसके चलते लग रहा है कि फ्यूचर में डाइवोर्स हो जाएगा। सेकंड देखिए, his behaviour is a straw in the wind to fight, मतलब उसका बिहेवियर जो है ऐसा लगता है कि फ्यूचर में लड़ाई हो सकता है। I hope कि आपको ये अच्छा लगा हो। Straw in the wind, utilize it guys, keep watching my channel, thank you.